आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, जीएसटी REGISTRATION CANCEL कर दिया और ज़्यादा नहीं आठ करोड़ रुपए की डिमांड निकाल दी। अब वो व्यक्ति क्या करता, जब उसकी आठ करोड़ रुपए की डिमांड निकाली गई तो वो व्यक्ति पहुंच गया कोर्ट, HIGH COURT पहुंच गया और HIGH COURT में रिट फाइल कर दी। आपको पता तो चल ही गया होगा हम किस केस की बात कर रहे हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताया उसका नाम। उसका नाम क्या है, उमेश जायसवाल जी का केस है और अभी 6 जनवरी 2022 को इसकी जजमेंट आई है। केस इतना बढ़िया है कि आपको इस केस को घर पर बैठकर स्टडी करना चाहिए कि इस केस में क्या-क्या चीजें कही गई हैं। मैं आपको पूरा केस इस वीडियो में बताऊंगा। हुआ क्या ये केस, ये व्यक्ति जीएसटी में रजिस्टर्ड है और होता क्या है, इनके यहाँ पर रेड होती है, सर्च एंड सीजर होती है, ठीक है, एक पर्टिकुलर डेट को, और इनका जो है क्रेडिट लेजर ब्लॉक कर दिया जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्रेडिट लेजर कितने का ब्लॉक करा गया है, बत्तीस लाख रुपए का क्रेडिट लेजर ब्लॉक किया गया है। और होता क्या है, इनका मेटल का बिजनेस है, इनके यहाँ पर सत्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस को प्रीमिसेस में सर्च होती है, ठीक है, डीजीजीआई द्वारा, ठीक है। सर्च होने के बाद डेट को ध्यान में रखिएगा, सत्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस को इनके यहाँ पर सर्च हुई और सर्च के बाद ये लोग चले जाते हैं कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह को सीज करके। फिर इनके पास ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को सर्च कब हुई है, मार्च में, और ग्यारह अक्टूबर मतलब लगभग छह महीने बाद इनके यहाँ पर एक नोटिस आता है और नोटिस में लिखा जाता है कि show cause notice for cancellation of registration, कि सर्च के दौरान हमें जो मिला वो तो ठीक था, लेकिन अब हम तुम्हारा REGISTRATION CANCEL करना चाहते हैं। और CANCEL REGISTRATION करने के लिए एक रीजन देना पड़ता है कि भाई ये आप किस वजह से CANCEL कर रहे हो। तो ये क्या करते हैं, सेक्शन ट्वेंटी नाइन टू में, सेक्शन ट्वेंटी नाइन टू में लिखा गया है कि भाई इन इन बेसिस पर आपका REGISTRATION CANCEL हो सकता है। उसमें से एक रीजन है कि भाई अगर आप कोई भी इशू करते हो इनवॉइस और bill without supply of goods, मतलब कि आपने फेक बिलिंग अगर आपने करी है तो हम आपका REGISTRATION CANCEL कर देंगे। तो ये ग्राउंड डालते हुए इनको एक नोटिस भेज दिया जाता है कि आपका REGISTRATION CANCEL होता है, ठीक है जी। अब यहाँ पर ये नोटिस कब आया है, ग्यारह अक्टूबर को आया है और ग्यारह अक्टूबर से ही इनका REGISTRATION सस्पेंड कर दिया जाता है और इन्हें कहा जाता है कि सारे काम छोड़ो और सात दिन में इस नोटिस का रिप्लाई करो।
अब ये क्या करते हैं कि भाई सारे काम छोड़कर इसका रिप्लाई करते हैं 18 अक्टूबर को। हालांकि इस दौरान ये ट्रेवलिंग में रहते हैं, लेकिन 18 अक्टूबर को ये रिप्लाई दे देते हैं। 18 अक्टूबर के रिप्लाई में जो ये कहते हैं कि भाई आपने हमारे ऊपर एलिगेशन लगाया है कि हमने बोकस बिलिंग करी, हमने गुड्स या सर्विस नहीं दी, बोकस बिलिंग करी। तो असेसी ये पूछता है कि भाई कम से कम हमें ये तो बता दो कि हमने बोकस बिलिंग करी किसे। भाई हो सकता है मैंने सेल करी है 10 पार्टियों को, तो क्या मैंने 10 की 10 पार्टियों को बोकस बिलिंग कर दी या उनमें से एक या दो पार्टी की बोकस बिलिंग है? आप मुझे ये तो बता दो। और आप मेरा 32 लाख का क्रेडिट लेजर ब्लॉक कर देते हो इसे बिना रीजन के, ठीक है ना। लेकिन डिपार्टमेंट कुछ नहीं बताता इसके बारे में, ठीक है ना। ये नहीं बताता कि तुमने किसे बोकस बिलिंग करी या क्या करा। वो क्या करता है, इस REGISTRATION को CANCEL कर देता है। और REGISTRATION को जो है CANCEL करता है ना, वो बैक डेट से CANCEL करता है। बैक डेट मतलब 1 जुलाई 2017 से CANCEL करता है। अब इस व्यक्ति ने जुलाई 17 से लेकर जो 2021 तक सप्लाई करा है माल, सबका आईटीसी बेकार हो गया। इसके जितने भी रिसिपिएंट थे जिन्होंने 4 साल में इससे माल परचेज करा, वो तो सब बर्बाद हो जाएंगे, क्योंकि इसका जो REGISTRATION CANCEL हुआ वो कब से हो गया, 1 जुलाई 2017 से। तो अब यहां पर समझो जो इसके रिसिपिएंट है वो सारे के सारे परेशान। और रीजन क्या दिया गया है, dealer is engage in bogus billing. हालांकि सेक्शन 29(2 में लिखा हुआ है कि आपका REGISTRATION बैक डेट CANCEL हो सकता है, लेकिन अगर किसी भी व्यक्ति का डिपार्टमेंट REGISTRATION बैक डेट से CANCEL करता है तो वो तो बड़ी दिक्कत की बात है। किन लोगों के लिए, जिन्होंने उससे गुड्स परचेज करे। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि जो back dated registration department cancel कर देता है, क्या ये सही है या गलत? इन परचेजर की क्या गलती जिन्होंने इससे माल परचेज करा। अब इसमें होता क्या है कि इसका REGISTRATION बैक डेट CANCEL कर दिया जाता है और REGISTRATION कैंसिलेशन ऑर्डर में कहा जाता है कि तुम ये 8 करोड़ रुपया, ज्यादा की डिमांड नहीं निकाली है, लगभग 9 करोड़ रुपए की डिमांड निकाल दी। और क्या कहा गया कि इसे 25 नवंबर तक जमा कर दो, ठीक है ना। देखो 9 करोड़ रुपया, ठीक है ना, इसके घर पे रखा होगा, ये बैंक में डालेगा और डिपार्टमेंट को जमा कर देगा। डिपार्टमेंट ने ऐसा सोचा होगा कि 9 करोड़ रुपया इससे मांग लेते हैं, कोई ज्यादा बड़ा अमाउंट नहीं मांगते। अरे भाई 9 करोड़ रुपया कितना होता है, तुम्हें समझ आती है? एक बिजनेसमैन को कमाने में सालों लग जाते हैं। आपने 9 करोड़ रुपया मांग लिया उससे और उसकी कोई कैलकुलेशन भी नहीं थी।
कोई कैलकुलेशन नहीं है कि ये 9 करोड़ कैसे निकल कर आया, कोई इसमें कुछ नहीं है। अब ये व्यक्ति क्या करता भाई, अगर इस पे 9 करोड़ की जगह 90 लाख 9 लाख की डिमांड आती है, बेचारा परेशान हो जाता है, ठीक है ना, क्या करे, वो तो HIGH COURT नहीं जा सकता। लेकिन भाई ये 9 करोड़ रुपए की बात थी, इसने सोचा क्या करे, ट्रिब्यूनल तो है नहीं कोई, ये चला गया HIGH COURT। अब जब ये HIGH COURT के अंदर गया, ठीक है ना, जब ये HIGH COURT के अंदर गया, अब की बार जो HIGH COURT थी उन्होंने असेसी का पक्ष लिया। हालांकि जब किसी केस में, बोकस बिलिंग के केस में कोई प्रोफेशनल जाता है ना ऑफिसर के सामने उनसे बात करने, तो ऑफिसर ये कह देते हैं कि तुम भी मिले हुए हो। जब भी, जैसे मान लो मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं, मैं किसी क्लाइंट का केस फाइट कर रहा हूं और उसे बोकस डीलर का नोटिस आया है, तो जैसे ही मैं जाता हूं तो मुझे कह देता है जीएसटी ऑफिसर, जैन साहब ये तुमने ही कराया होगा, तुम भी इसमें मिले हो, ठीक है ना, तुम इसे बचा रहे हो। अब HIGH COURT ने जब क्लाइंट का पक्ष लिया, क्या अब भी जीएसटी ऑफिसर कहेंगे कि HIGH COURT भी इनसे मिला हुआ है? ऐसा तो अब नहीं कहोगे ना। HIGH COURT ने इतना बढ़िया डिसीजन दिया कि मजा आ गया इस डिसीजन को पढ़कर। इन्होंने क्या करा, HIGH COURT ने बोला कि भाई ये क्या कर रहे हो तुम, तुम हमें डिसअपॉइंट कर रहे हो। HIGH COURT बनाए किस लिए गए थे और तुम ऐसे ऐसे केस लाकर हमें डिसअपॉइंट करे जा रहे हो। पूरा का पूरा दिन हमारा तुमने खराब कर दिया इस तरह का केस लाकर, क्योंकि तुमने जो असेसी का REGISTRATION CANCEL करा उसमें सिंपल लिख दिया, ठीक है ना, कि रूल 21 बी का वायलेशन करा है, बोकस बिलिंग है। अरे उसका नाम तो बताते, उसका एविडेंस तो बताते। ये तो आपने जो नोटिस दिया ये वैग्यू है, मतलब कि अस्पष्ट नोटिस है, तो ऐसा नोटिस क्यों देते हो? आपको पूरी डिटेल देनी चाहिए, जिससे कि आपने सिर्फ ये लिख दिया dealer is engage in bogus billing, ये कोई सही नोटिस नहीं है, ठीक है ना। आप अब जो डिपार्टमेंट की तरफ से वहां पर प्रेजेंट हुए, उन्होंने कहा नहीं भाई साहब, हम तो माय लॉर्ड जो हमारा HIGH COURT है, हम तो बस इतनी डिटेल दे देते हैं और ये डिटेल बहुत होती है, उसे समझ जाना चाहिए खुद ब खुद कि उसने किसे बोकस बिलिंग करी है। तो HIGH COURT ने कहा भाई ऐसे मत करो, ऐसे करोगे तो तुम असेसी को परेशान करोगे और हमें भी परेशान करोगे। तो HIGH COURT ने इन्हें क्या करा, अच्छी खासी डांट लगाई और अच्छी खासी डांट लगाने के बाद बोला कि ये जो तुमने ऑर्डर करा ना REGISTRATION CANCEL का, ये गलत है, इसे सेटिस्फाइड करते हैं हम, इसे, ठीक है ना, गलत मानते हैं, और ये जो डिमांड ऑर्डर है ना तुम्हारा 9 करोड़ रुपए का, ये भी गलत है, ठीक है। जब आप किसी की प्रोसीडिंग्स करो तो वहां पर आपको क्या करना चाहिए, प्रॉपर डिटेल देनी चाहिए, आपको बताना चाहिए कि भाई किस वजह से तुम्हारा बोकस बिलिंग है। तुमने कह दिया बोकस बिलिंग तो बोकस बिलिंग हो गया क्या?
आप समझो ना, बोगस बिलिंग के लिए आपके पास एविडेंस होना चाहिए। तो जब HIGH COURT ने अपने डिसीजन दिया तो इसमें सुप्रीम कोर्ट का जो एक वृंदावन बेवरेजेज का केस है उसे भी कोर्ट करा और डिपार्टमेंट को फटकार लगाई कि आप ऐसा ना करो। तो ये वाली जो जजमेंट है ना, ये बहुत काम आने वाली है। जब भी कभी आपके पास नोटिस आता है, नोटिस में कुछ भी नहीं लिखा हुआ, बोगस बिलिंग लिखा हुआ है, आप ये वाली HIGH COURT की जजमेंट कोट कर सकते हो। जब आपके पास एक नोटिस का आप रिप्लाई डालते हो तो कई बार डिपार्टमेंट ये कहता है कि रिप्लाई इज नॉट सेटिस्फैक्ट्री, तो आप ये वाली जजमेंट डालकर पूछ सकते हो कि भाई क्या सेटिस्फैक्ट्री नहीं था। तो ये सारी चीजें आप डाल सकते हो। इस वजह से हमने ये केस यहाँ पर डिस्कस करा है। पूरा केस अगर आप चाहते हो कि हम अपनी मैगजीन में दे तो फरवरी के एडिशन में हम इसका पूरा एनालिसिस करके आपको दे देंगे। मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि क्या हम इसका एनालिसिस दे या नहीं दे। और आने वाला हफ्ता आपके लिए बहुत बढ़िया होने वाला है, क्योंकि आने वाले हफ्ते में हमने एक तो कोर्स रखा है, ठीक है, वेबिनार एक्सेल के ऊपर 30 जनवरी को, आपको उसे अटेंड करना चाहिए जिससे आप अपना टाइम बचा सके। इसके बाद हर व्यक्ति को अपने जीवन में एक पैसिव इनकम चाहिए, तो आप अगर चाहते हैं कि स्टॉक मार्केट का ज्ञान मिल जाए, क्या ज्ञान मिल जाए कि भाई क्या होती है स्टॉक मार्केट, किसे पैसा लगाना चाहिए, कब लगाना चाहिए, कैसे लगाना चाहिए, क्या करना चाहिए, तो आप स्टॉक मार्केट का वेबिनार अटेंड कर सकते हैं। क्या सर आप भी स्टॉक मार्केट में पैसा लगाते हो? हाँ जी, मैं बिल्कुल स्टॉक मार्केट में पैसा लगाता हूँ। इसके अलावा जो बजट है, बजट के अंदर क्या-क्या चेंजेस होंगे, आप बजट वाला वेबिनार अटेंड कर सकते हो। तो इन वेबिनार्स के लिए जल्दी से जल्दी REGISTRATION करा लो, और REGISTRATION कराने के बाद जो टॉपिक हम पढ़ाने वाले हैं उस टॉपिक के लिए थोड़ा सा स्टडी कर लो, जिससे कि तुम्हारे को मजा आ जाए वेबिनार को अटेंड करने में। अगर आपको वेबिनार अटेंड करना है तो इन नंबर पर व्हाट्सअप करें, और कम से कम इन नंबर पर व्हाट्सअप करके ये बोले कि भाई हमें बताओ कौन-कौन से वेबिनार KJ CLASSES के होने वाले हैं। मैगजीन की सैंपल कॉपी लेकर देखो, जिससे कि तुम्हें आइडिया लग जाए कि सैंपल कॉपी में क्या आता है, जिससे आप मैगजीन परचेज कर लो। और अगर आपको फुल कोर्स लेना है तो आप हमारी Google drive pen drive classes ले सकते हैं, जिसमें हम आपको 6 महीने तक 12 महीने तक अपडेट देते हैं। कोई अगर आपके मन में क्वेरी आती है तो आप हमारी क्वेरी मेंबरशिप भी ले सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, चैनल आपने सब्सक्राइब कर ही दिया होगा, अपने दोस्तों से भी चैनल को सब्सक्राइब कराइए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.